दोस्तों, आइए इस वीडियो के माध्यम से जानें कि राज्य सेवा यानी एमपीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2020 कब तक हो पाएगी। तो आयोग ने कल मतलब 20 तारीख को एक विज्ञप्ति जारी की है, जिसमें उन्होंने साफ लिखा हुआ है कि वर्तमान में कोरोना महामारी का संक्रमण तेज़ी से फैलने के कारण और अभ्यर्थियों के स्वास्थ्य और सुरक्षा और समग्र परिस्थितियों का मूल्यांकन करते हुए आगामी जून माह में जो परीक्षाएँ आयोजित की की जानी थी, दो परीक्षाएँ थी, एक तो स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस और दूसरी दंत शल्य चिकित्सक मतलब डेंटिस्ट वाली जो एग्ज़ाम थी, दोनों ही परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया है। कब लेना है इसकी सूचना अभी कोई नहीं है। आयोग जो है बाद में इसकी सूचना प्रकाशित करेगा, क्योंकि अभी आयोग भी इस स्थिति में नहीं है। आयोग को भी नहीं पता कि कोरोना का जो संक्रमण है किस तरीके से आगे फैलेगा या किस तरीके से कब तक ये कंट्रोल हो पाएगा, इसलिए आयोग अभी डिसाइड नहीं कर पाया है। अब हम बात करें राज्य सेवा परीक्षा 2020 जो कि पहले 11 अप्रैल को होनी थी, बाद में आयोग ने नोटिफिकेशन जारी किया था, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये 31 मार्च को जारी किया था, जिसमें आयोग ने बोला था कि कोरोना की वजह से ये कैंसिल किया था परीक्षा को। और साथ ही आयोग ने, देखिए इसमें आप गौर से पढ़ेंगे तो लिखा था कि आयोग ने वर्तमान परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए राज्य सेवा प्रारंभिक परीक्षा जो है उसकी संभावित तिथि लिखी थी। आयोग ने उस समय इसलिए संभावित लिखा था आयोग ने, क्योंकि उसे खुद नहीं पता था कि ये कब परिस्थितियां इस तरीके की निर्मित हो जाएंगी परीक्षा लेने लायक, तो इसीलिए इस परीक्षा का उल्लेख आयोग ने अभी कैंसिलेशन में नहीं रखा है, क्योंकि फिक्स डेट को आयोग ने स्वयं ही नहीं दिया था। तो ये अब ये तो तय हो गया है कि फ़िलहाल ये जो 20 जून जो है, जो हम संभावित तिथि थी, इस पर परीक्षा होना संभव नहीं है। एक अनुमान लगाएं तो ये ज़रूर हम कह सकते हैं कि ये अगस्त के बाद जाएगी लगभग। एक सामान्य परिस्थिति, एक सामान्य जो है अनुमान है हम सबका, आयोग समय पे सूचित करेगा। और ये सब आप और हम और आयोग ये सब जो है कोरोना की परिस्थितियों के अकॉर्डिंग ही चूँकि काम करेगा, तो ऐसी स्थिति में एक अनुमान भर लगाया जा सकता है इस समय, क्योंकि भविष्य जो है किसी को नहीं पता है। लेकिन इतना ज़रूर तय है कि कम से कम तीन माह का अतिरिक्त समय आपको मिलेगा। तो अब प्रश्न उठता है कि आइए हम ये जो है अतिरिक्त समय है इसका उपयोग किस तरीके से करें। तो इस समय सबसे बड़ी प्रश्न यही है कि चूँकि ये क्रिटिकल पीरियड है, इस समय क्या है, कई लोग निराश हो गए हैं, कई लोग सोच रहे हैं कि उन्हें पता ही नहीं कि कब परीक्षा होगी, तो ये बड़ा निराशा भरा माहौल है, है ना। कुछ लोग ऐसे भी हैं, कुछ विद्यार्थी जो जिन्हें कोरोना संक्रमण भी हुआ होगा तो वो स्वास्थ्यगत कारणों से भी परेशान होंगे। तो अब प्रश्न ये है कि जो विद्यार्थी इस अतिरिक्त मिले समय का समुचित उपयोग करेगा वो ही जो है सफलता उसको मिलेगी, क्योंकि यही ऐसा समय रहता है जब आप निराशा से ऊपर उठकर अपने आप को संयमित रखते हुए, अपने आप को कंट्रोल करते हुए, अपने आप को नियंत्रित करते हुए आप अपने फोकस पे जो है पढ़ाई पे फोकस करेंगे तभी आपको अतिरिक्त बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि सामान्य तौर पे ये होता है कि प्रारंभिक परीक्षा के बाद आपको मुख्य परीक्षा के और प्रारंभिक परीक्षा के बीच में चार माह का समय मिलता है। लेकिन यदि प्रारंभिक परीक्षा ही काफ़ी लेट हुई तो हो सकता है आयोग वो उस समय पीरियड को भी कम कर दे। ऐसी स्थिति में आपको मुख्य परीक्षा के लिए समय बहुत कम मिलेगा। मेरी सलाह ये है आपको कि प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी तो आप सभी की लगभग हो चुकी होगी, ऐसा मेरा मानना है। तो अब आप आज से ही मुख्य परीक्षा में जुट जाएँ, मुख्य परीक्षा का सिलेबस निकाल लें, मुख्य परीक्षा का जो है पेपर पैटर्न पूरा देख लें, ओल्ड क्वेश्चन पेपर देख लें, उसके अकॉर्डिंग आप शॉर्ट नोट्स बनाना शुरू कर दें और उसकी तैयारी ज़ोरों से कर दें। जब नोटिफिकेशन आएगा या डेट कंफर्म हो जाएगी कि हाँ इतने दिन बाद हमको लेना है प्री एग्जाम, हो सकता है ये मई में, ये जून में फाइनल करे, जुलाई में करे, अगस्त में करे, जब भी स्थिति निर्मित होगी तब जो है जब आयोग ये जारी कर देगा कि पर्टिकुलर इस डेट पे हमको प्री लेना है, उसके आप पंद्रह बीस दिन पहले से आप प्रीलिम्स की तैयारी दोबारा शुरू कर देना। सिर्फ आपको रिवीजन भर करना रह जाएगा, क्योंकि एक बार आपकी तैयारी हो चुकी है। अभी आपको पूरा का पूरा ध्यान जो है मुख्य परीक्षा में कंसंट्रेट करना पड़ेगा, क्योंकि जो मुख्य परीक्षा की जो मेरिट होती है आपको पता है कि प्रारंभिक परीक्षा से उसका कोई लेना देना नहीं है। प्रारंभिक परीक्षा जो है वो सिर्फ स्क्रीनिंग टेस्ट है। मेन एग्जाम में आपका क्या परफॉर्मेंस है और इंटरव्यू में दोनों को मिला के फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनती है जिसके आधार पर पोस्ट अलाट होती है, वो वो पोस्ट कौन सी आपको मिलेगी ये तय करेगा ये वाला समय। क्योंकि यदि आप थोड़ा सा कम ध्यान देंगे समय, मतलब ऐसे माहौल में, या ढीले पड़ जाएंगे तो क्या होगा, हो सकता है आपका सिलेक्शन हो जाए, पोस्ट भी मिल जाए, लेकिन उतनी अच्छी पोस्ट ना मिले जो आप चाह रहे हैं, डिप्टी कलेक्टर या अन्य जो है जिला स्तरीय पद हैं। इसलिए आपको इस समय का उपयोग मुख्य परीक्षा के लिए करना पड़ेगा। मैं आपको बता दूं, पिछले वर्ष 2019 की परीक्षा में भी ऐसी ही स्थिति निर्मित हुई थी, लेकिन उस समय मुख्य परीक्षा की थी। प्रारंभिक परीक्षा के बाद जो है कुछ अन्य कारणों से, कोर्ट वोर्ट के प्रकरणों के कारण रिजल्ट ही काफ़ी लेट आया और फिर जो है मुख्य परीक्षा आफ्टर ऑल हो ही गई उन्नीस वाली मार्च में अभी। तो जिन्होंने इस समय का उपयोग किया था उनका प्रदर्शन निश्चित तौर पे अच्छा रहा होगा। तो आप मुख्य परीक्षा में जुटें और जब कंफर्म हो जाए कि प्रारंभिक परीक्षा कब होनी है, तब आप उसके पंद्रह बीस दिन या ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने पहले आप फिर से प्रारंभिक परीक्षा में लग जाएं। आप सभी को मेरी शुभकामनाएं। धन्यवाद।